तो आज हम आपको बहुत ही आसान रोज बताने जा रहे हैं जिससे आप positive degree से comparative and superlative degree बहुत ही आसानी से बना सकते हैं तो चली start करते हैं तो यहां पे हमारा first tool है positive degree plus er equal to comparative degree and positive degree plus est equal to superlative degree यानि कि जब आप positive degree में er लगा दोगे तो आपका comparative degree बन जाएगा और जब वही positive degree में आप est लगाओगे तो आपका superlative degree बन जाएगा okay for example यहां पे देखिए हमारा adjective word है bold bold okay यह अभी positive degree में है अब इसी में आप er लगा दो यानि कि अब इसको अगर आपको comparative degree में बनाना हो तो आप er लगा दो यह आपका bolder हो गया comparative degree में अब देखिए बी ओ यल्डी bold में आप est लगा दो बी ओ यल्डी est हो गया boldest यह आपका superlative degree में हो गया अगर आपको comparative degree में बनाना हो तो आप er लगा दो इसमालर हो गया औके अगर आपको इसका बिगर बनाना हो तो आप est लगा दो समालेस्ट here x100 अगर आपको इसका घंड बिगर बनाना हो तो आप er लगा दो बिंड बदिए बनाना है divided तो इस का इन्युक अगर सोज़ा Oops इस और सॉपर लेटेश दिग्री दीघ्री का चोहीं अगर सोल जाते हैं अगरोगोई जैसा की आपको फर्स टॉ में बताया गया था कि अगर आप positive degree में ER लगा दोगे तो आपका comparative degree बन जाएगा and EST लगा दोगे तो आपका superlative degree बन जाएगा ओके? लेकिन अगर आप कहो कि positive degree में पहले से ही E लगा हो यानि positive degree के last में पहले से ही E लगा हो तो तो बहुत ही जुरूर है तो उसका रूल है positive degree plus R equal to comparative degree and positive degree plus yes T equal to superlative degree यानि कि आप क्या करोगे अब positive degree में बस R लगा दो आपका comparative degree बन जाएगा and yes T लगा दो आपका superlative degree बन जाएगा क्योंकि E already उसमें लगा हुआ है तो चलिए आपने example देख लेते हैं तो देखिए यहाँ पर आपका adjective word लिखा है breb B-R-A-V-E है ना यह अभी positive degree में है अब इसको आपको comparative degree and superlative degree में बनाना है तो आप क्या करोगे इसके lash में देखिए E पहले से लगा हुआ है है ना तो आप बस इसमें R लगा दो आपका comparative degree बन जाएगा B-R-A-V-E-R ओके ब्रैवर यह आपका comparative degree हो गया अब इसी में आप यस्टी लगा दो आपका superlative degree बन जाएगा B-R-A-V-E-S-T ब्रैवेश्ट आपका superlative degree हो गया ओके तो देखिए आप हमारा second है W-I-S-E तो देखिए इसके भी last में E पहले से लगा हुआ है है ना तो बस इसमें R लगा दीजिए W-I-S-E-R वाइजर यह आपका comparative degree बन गया अब इसी में आप यस्टी लगा दो W-I-S-E यस्टी इसके भी last में E पहले से है तो बस आप R लगा दो W-I-S-E लगा दो W-I-S-E हो गया अब हम आगए अपने थर्ड रूल पे कि अगर positive degree का जो adjective है उसके last में Y हो तो आप उसको comparative degree and superlative degree में कैसे बनाओगे तो उसके लिए हमाया रूल है कि positive degree के last में जो Y है वो I में convert हो जाएगा and plus ER and plus EST तो क्या करोगे आप पहले Y को I में convert कर लो और फिर उसमें ER लगा दो तो आपका comparative degree and Y को I में convert कर लो EST लगा दो आपका superlative degree बन जाएगा ओके तो चलिए आपको example से समझाते हैं यहां पे देखिए हमारा जो adjective word है positive degree में वो है E-A-S-Y E-G है ना इसके last में Y है तो अगर इसका आपको comparative degree बनाना हो तो आप क्या करोगे आप Y को I में convert कर दो और इसमें ER लगा दो E-A-S-I-E-R easier हो गया अगर इसका आपको superlative degree बनाना हो तो आप क्या करो Y को I में convert कर दो और E-S-T लगा दो E-A-S-I-E-S-T easiest अगर इसका आपको comparative degree बनाना हो तो आप Y को I में convert कर दो और E-A-R लगा दो जैसे H-E-A-V-I-E-R heavier हैवियर ओके अगर आपको इसका superlative degree बनाना हो तो Y को I में convert कर दो और E-S-T लगा दो heaviest ओके अगर थर्ड देखिए अमारा लिखा है happy इसके last में भी Y है अगर इसका comparative degree बनाना है तो Y को I में convert कर दीजिए और E-A-R लगा दीजिए happier हो गया ओके अगर superlative degree बनाना है तो Y को I में convert कर दीजिए और E-A-S-T लगा दीजिए happiest हो गया ओके फूर्थ मारा है merry इसके last में भी Y है अगर इसका related degree बढ़ाना है तो Y को I में convert कर दीजिए और ER लगा दीजिए merrier हो गया and superlated degree बढ़ाना है तो Y को I में convert कर दीजिए और EST लगा दीजिए merist हो गया and फिर्ट देखिए wealthy इसमें भी last में Y है तो अगर आपको इसका comparative degree बढ़ाना है तो y को i में convert कर दिजी और er लगा दिजी वेल्दियर हो गया अगर इसका superlated उगी बनाना है तो y को i में convert कर दिजी और est लगा दिजी वेल्दिष्ट हो गया अब हमारा fourth rule यह है कि अगर जो positive degree का adjective है उसके last का later consonant है और उसके पहले wobble है ध्यान दिजीगा last का later consonant and उसके पहले wobble letter तो वहाँ पर comparative degree and superlative degree बनाने का rule है वो यह है कि last के later को double कर देंगे और उसमें er लगा के comparative degree बनाएंगे and last के later को double करके est लगा के superlative degree बनाएंगे for example तो देखिए यहाँ पर आपका positive degree का adjective word है big big देखिए last का later g यानि consonant है और उसके पहले wobble यानि i है तो अगर इसका आपको comparative degree बनाना हो तो आप last के later यानि g को double कर दोगे और इसमें er लगा दोगे bigger यह आपका comparative degree हो गया और अगर इसका आपको superlative degree बनाना हो तो आप last के later को double कर दोगे and इसमें est लगा दोगे ओके जैसे big डबल जी est biggest हो गया ओके and second देखिए hot last का later consonant और उसके बाद का later vowel h o t तो अगर इसको comparative degree में बनाना है तो last के later को double कर दीजिए और इसमें er लगा दीजिए h o t t e r hotter हो गया ओके and अगर इसका superlative degree बनाना है तो last के later को double कर दीजिए and est लगा दीजिए h o t t e st hottest हो गया ओके and third देखिए लिखा है sad यहाँ पे भी last का later consonant और उसके पहले का later vowel है तो इसके भी last के later को double कर दीजिए and er लगा दीजिए sadder हो गया ओके last के later को double कर दीजिए and est लगा दीजिए saddest हो गया ओके देखिए मारा fourth है fat इसके भी last का later consonant and उसके पहले का later vowel है तो इसमें भी अगर comparative degree बनाना है तो last के later को double कर दीजिए and er लगा दीजिए fatter हो गया and अगर super later degree बनाना है तो last के later को double कर दीजिए and est लगा दीजिए fattest हो गया ओके and fifth है हमारा thin last का later consonant है and उसके पहले का later vowel है तो इसमें आप last के later को double करके and er लगा के comparative degree बना लेजिए ओके thinner हो गया and super later degree बनाना है तो last के later को double कर दीजिए and est लगा दीजिए thinest हो गया and six हमारा है wet wet देखिए last का later consonant है और उसके पहले का later vowel है अगर इसको आपको comparative degree बनाना है तो last के later को double कर दीजिए and er लगा दीजिए better हो गया अगर superlative degree बयाना है तो last के later को double कर दीजिए and est लगा दीजिए better हो गया तो अब हमारा fifth rule यह है कि कुछ ऐसे adjectives हैं जिनकी positive degree में more लगाके आप comparative degree एंड positive degree में most लगाके आप superlative degree बना सकते हैं okay for example beautiful अब इसमें आप more लगा दीजिए तो comparative degree बन जाएगा and अगर आप most लगाते हो तो यह आपका superlative degree बन जाएगा beautiful more beautiful and most beautiful ओके end है courageous इसमें आप more लगा दो तो comparative degree and most लगा दो तो superlative degree बन जाएगा courageous more courageous and most courageous ओके third है difficult इसमें भी आप more लगा दो तो comparative degree and most लगा दो तो superlative degree बन जाएगा difficult more difficult and most difficult ओके and fourth है important इसमें आप more लगा दो तो comparative degree and most लगा दो तो superlative degree बन जाएगा जैसे important more important and most important ओके fifth है useful इसमें भी आप more लगा दो तो comparative degree and most लगा दो तो superlative degree बन जाएगा useful more useful and most useful ओके अब है no rule यानि कि कुछ ऐसे adjectives हैं जिनके उपर कोई भी rule apply नहीं होता है उन्हें बस अब देखके learn कर लेजिए ओके वे है first bad इसका comparative worse and superlative worst good better best late later latest little less least much more most old older या elder and superlative oldest या eldest best and last time well इसका comparative better and superlative best ओके तो हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नेक्स टाइम नेक्स वीडियो में हम फिर मिलेंगे क्सितरे पिर डको चीड़ सा हमें क्सितरों बेदान जर। ले कि अल्ography नेकि पिर स्बफे कि शफ़संता है ले चा बाक्स आपको को सुफधा है तो हमें हमूनों बाक्स बका बाक्स झाल झाल